नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेशाज 16 सितंबर शुकरवार सुबा 6 बजे राजेस्थान की खास खबरे अलवर जिले में सरकार को GST नहीं देने वाले दो व्यापारियों के परतिष्ठान पर वनिजे कर विभाग की टीम ने सर्वे की कारवाई शुरू की इसमें एक अलवर शेयर के रोड नमबर 2 निवासी नामी मुबाईल कारूबारी पर दूसरा किशन गटबास का सीमेंट वे सरिया व्यापारी शामिल है दोनों व्यापारी कई सालों से सरकार को GST नहीं दे रहे हैं जबकि करोड रूपे का कारूबार कर रहे हैं इसके इलावा व्यापारियों की तरफ से ITC क्लेम भी लिया जा रहा है वानिजे कर विभाग की मुख्याले ने ऐसे व्यापारियों की एक सूची तयार की है जो सरकार से ITC क्लेम ले रहे हैं जबकि सरकार को GST नहीं दे रहे हैं विभाग की अधिकारियों ने कहा कि करोडों की जियस्टी चोरी मिलने की उम्मीद है, अतिरिक्ता युक्त प्रिशाशिन पूरनमल ने कहा कि आगे भी यह पड़किरिया जारी रहेगी उत्रप्रदेश के लखीमपूर खीरी जिले में दूस सगी दलित बेहनों के शव पेर से लटके मिले, इस मामले में परीजनों की तहरीर पर हत्या, रेप और पोक्सु एक्ट में एफ़ेयर दर्स की गई है, परीजनों ने एक नामजद और तीन अग्यात युकों पर अपहर कर दोनों बेहनों से रेप के बाद हत्या का आरूप लगाया है, आईजे लक्षमी सिंग ने खटना स्थलका बारीकी से मुआइना किया, पुलिस ने खुलासा किया है कि आरूपियों ने दोनों की हत्या के बाद शव पेर सिल्ट काये थे, ताकि मामला सिसाइड का लगे, पुलिस अधिकारियों ने बताया कि पुलिस मुठबेड के दौरान पैर में गोली लगने से एक आरूपी घाय लो गया। लखेंपूर खेरी के एसपे संजीव सुमन एक प्रेस वारता में कहा कि छे आरूपियों की पहचान छोटू, जुनेद, सोहिल, हाफिजुल, करीमुदीन और आरिफ के रूप में होई है। प्ररंबिक जाच में पाया गया कि दोनों लड़कियों को पास के एक खेत में बहला फुसला कर लिजाने वाले सोहिल और जुनेद ने रेप किया, बताया गया कि लड़कियों द्वारा मांग की गई कि आरूपी उनसे शादी करे, इसके बाद उनकी गला घूंट कर हत्या क कर दे गई, दोसा जिले में जहरीले जानवर के काटने के बाद मांबाप अपनी दो मासुम बेटियों को हॉस्पिटल ले जाने की बजाए बाबा के पास ले गए, बाबा ने तीन घंटे तक जाड़ फूंग किया भस्न देता रहा, इसके बाद भी होश नहीं आया, तब पाखिरकार परीजन बच्चियों को ले कर अस्पिटाल भागे, हॉस्पिटल पहुशने पर पता चला कि दोनों पहले ही दम तोड़ चुकी थी, मामला दोसा जिले के सुरसपुरा गाम के रामबस वालों की धानी का है, जानकारी के अनुसर रोहिताश मीना परिवार के जरीले जानवर घुस गया, इसने पहले पिता के पास सो रही दो वर्षय चोटी बेटी वंश को काटा, इसके बाद माम पूजा देवी के पास सो रही चार साल की मान्या को भी कान के नीचे काट लिया, पूजा जाग गई, उठकर लाइट जलाई तो देखा जरीला जानव दोनों बेटियां चेत हो गई, इस पर परिवार के लोग दोनों को अलिपुर गाम के भकता वाला बाबा के यहां पहुँचे, यहां बाबा ने करीब तीन घंटे तक जाड़ फूंकी, बाबा भस्म से इलास करता रहा हम, जिससे दोनों की मौत हो गई, राजदाने जैपुर में जानवरों के खाने वाले भूसी वेच्चापड के अंदर कलर मिला कर मेर्च और धनिया पाउडर बनाने की फैक्टरी चोमू में पकड़ी है, संभवतिया ऐसी पहली बार है कि इनसानों के खाने में इस तरह की मिलावट पकड़ी गई है, फिलहा रबड़ी की शिकायद पर नरेश और रतन सिंग को मौके पर भीजा, यह 7000 किलोग्राम भूसी चापड के साथ मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर रखा गिया था, जांच में आया भूसी और चापड से ही मिर्च तथा धनिया पाउडर बनाया जा रहा है, अधिकारियो ने मौके पर ही 600 किलो नकली मिर्च पाउडर, 200 किलो नकली धनिया पाउडर और 7000 किलो भूसी वे चापड सीज कर दिया, जहां यह सब काम हो रहा था उसका लाइसंस भी नहीं था, सैंपल लैब भेजे गए हैं और रिपोर्ट आने पर मामला दर्स किया जाएगा, दोसा के बांदी कुई के आभा नेरी के पास दो साल की बच्ची 200 फिट गहरे बोर्वेल में गिर गई, सूशना मिलते ही प्रशाशन की टीम मौके पर पहुंचे और बच्ची को निकालने के प्रियास शुरू कर दिये गए, लेकिन तेज बारिश के चलती एक बार रेस्क्य को भी लोकना पड़ा, जानकारी के अनुसर गाम के देव नरायन गुजर की एक साल की बेटी अंकीता खेलते हुए अचानक बोर्वेल में गिर गई, खरवालों ने तुरंतिस की सूशना प्रशाशन को दी, इधर रेस्क्य ओप्रेशन शुरू होते ही बारिश होने लगी, इस प करके बार खड़ी मासुम की मां का रो रो कर बुरा हाल है, चुरू में जॉइट बैंक अकाउंट से लिंक मुबाइल नंबर बदल कर दोखा दड़ी का मामला सामने आया है, मामले में पीडित ने अपने पतनी और उसके भाई के खिलाफ थाने में मामला दर्स करवाया है, आरोपियों ने बैंक अकाउंट से लिंक मुबाइल नंबर बदल कर 3,90,000 पे निकाल लिये, एसाई गिर्धारी लाल ने बताया कि वाड दो चूरू निवासे महेंदर सिंग ने रिपोर्ट दी कि वह है रिटाइड सैनिक है, उसके शादी 21 साल पहले सुनीता से हुई थी, उसका और उसके पत्नी का जॉइंट बैंक अकाउंट है, उसके पत्नी ने अपने भाई के साथ मिलकर बैंक खाते से लिंक मुबाइल नंबर चेंज करवा लिया और बैंक खाते से 3,90,000 पे निकाल लिये, जिसके बाद दोनों ने मुझे बीनासर गाउं बुलाया और पेड से बान कर मेरे साथ मार पिट की, इसके बाद भी मैंने पत्नी को चूरू शहर में 20-25 लाख रुपे की जमीन खरीद कर दी, पुलिस ने रिपोर्ट दर्सकर जाच शुरू कर दी है, सरकारी नौकरी की तयारी करे है, युवाओं के लिए अच्छी खबर है, केंद्रिय ग्रह मंत्राले की अधीन, केंद्रिय ओधूगी को सुरक्षा बल, CISF ने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ESI, स्टैनो ग्राफर और हैड कोंस टेबल के पदों पर विकेंसी निकाली है, जिसमें ESI के 122 पदों और हैड कोंस टेबल के 418 पदों समीत कुल 540 पदों पर भरती की जानी है, जिसके लिए 12 पास केंदिडेट्स CISF के ओफिशल वेबसाइड CISFRECTT.IN पर जाकर 25 अक्तूबर तक ऑनलाइन अवेधन कर सकते हैं, अवेधन करने वाले केंदिडेट्स को किसी मानेता प्राप्त बोर्ड से 12 की परिक्षा पास होना चाहिए, और अवेधन की आखिरी तारिक तक पर्मान पत्र प्र्याप्त किया होना चाहिए, कैनी रेट्स की उमर 18 वर्ष से कम और 25 वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए, जैपुर के जोती नगर पुलिस ने एटियम मशीन के 55 लाख उर्पे के गबन के मामले में देड़ साल से फरार मुख्या भियुक्त को गिरफतार कर लिया है, पुलिस उपायुक्त दक्षिन योगेश गोयल ने बताया कि 2021 में परिवादी नरेश कुमार ने रिपोर्ड दी कि कमपनी राइटर एटियम मशीन में बैंकों के रकम लोड करने का काम करती है, कमपनी करमचारी रविंदर कुमार चाहर ने रूट पर आडिट करवाई तो पचपन लाख रुपे की कमी पाए गए, रविंदर रकम चोरी कर फरार हो गया, पुलिस ने रविंदर चाहर को गिरफतार कर लिया है, उससे पूछ ताश कर रही है, कोटा चिले के नयापुरा थानक शेतर में एक ट्रक चालक ने स्कूटी से थाने जा रही महिला कॉंस्टेबल को टक कर मार दी, मौके पर ही महिला कॉंस्टेबल की मौत हो गई, सुशना पर पहुंचे पुलिस ने उसे तुरंत MBS अस्पताल ले कर गई, जहां चिकित्सकों ने मृत घोशित कर दिया, रेलवे कॉलोनी थाने के ASI जगदीश परसाद ने बताया कि महिला कॉंस्टेबल सुश्मा चौदरी भीमगंज मंडी पुलिस थाने में तैनाथ थी, महिला कॉंस्टेबल सुबा 10 बजे थाने से डाक लेकर SP ऑफिस गई थी, डाक देने के बाद वह माला रोड से थाने वापस जा रही थी, उसे समय पीछे तेजर अफ़तार से आ रहे ही ट्रक ने सुश्मा को टक कर मार दी, जिससे उसकी मौत हो गई, पंजाब में आमादमी पार्टी की MLA की खरीद फरोखत को लेकर पुलिस ने FIR दर्स कर ली है, पंजाब पुलिस के परवक्ता ने कहा कि 11 विधायकों ने शिकायत दर्स करवाई है, इनमें दिनेश चड़ा, रमन अरोडा, बुद्राम, कुलवंत पंडोरी, नरिंदर कौर भराज, रजनीश दया, रुपिंदर हैपी, शीत लंगुराल, मंजीत बिलासपूर, लाब सिंग उगोके और कुलजीत रंधावा का नाम शामिल है, इसमें अहम बात यह है कि आपने वीजेपी पर आरोप लगाया था, लेकिन केस अग्यात पर दर्स हुआ है, इधर अरविंद केजरिवाल ने 18 सितंबर को सबी विधायकों को दिल्ली तलब कर लिया है, सियम भगवंतमान भी उसी दिन जर्मनी से लोटेंगे, पंजाब के डीजीपी गौरव यादव के हवाले से परवक्ता ने कहा कि मामले की जाच विजिलन्स को सौप दी गई है, इधर ने जाना को किमाले से परवक्ता ने कहा कुछ दी जाच आप है,